असलालेकुम फ्रेंड में फर्जान अमिमान आज मैं आप लोग के लिए लेके आएँ पानी फुल्की की रेसिपी जिसे बनाओंगी मैं कुछ मुन्फरेद मसालों के साथ यह चटपटी फुल्कियां जो हैं बहुत ही मज़ेदार बनेंगी और मैं आप लोग को बताओंगी क आप लोग किस तरीके से इस फुल्कियों को सॉफ्ट और जालीदार बना सकते हैं तो चलते हम अपनी रेसिपी की तरफ यहां पर मैंने ले लिए चने का आटा 200 ग्राम इसमें मैं शामिल करें नमक इसके साथ यह शामिल कर दूंगी सोडा इन तुईनों चीजों को मैं अच कप इसके अंदर डाला है एक साथ जादा पानी हम नहीं डालेंगे अगर ज्यादा पानी डाल देंगे तो हमारा बेटर जो हो पतला हो जाएगा तो यहां पर फिर थोड़े पानी की जरूरत है तो मैं फिर इसके अंदर थोड़ा पानी शामिल करती हूं और आटे को 200 ग्रम आटा लिया है इसके अंदर मैंने शामिल किया नमक और सोडा बस तो यह बेटर जो हैना हमारा आप देख सकते हैं कि इतना गाड़ा हमें चाहिए जादा इसे लिक्विट नहीं करना है तो आप लोगों ने तमाम चीजों की मिगदार जो हैना बिलकुल बराबर रख है आप चमय्स से भी डाले सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि हांट से डाले तो आप हांट से ब्राện ऊग्लियों कर आ expect ड़कोगे है और उन पर लोग आप लोगो को और ख्याल रखनी है CDC आपको फ्राइgende बनाने न इससे आपको कढ़ाई में नी बनाना नहीं है कढ़ा तो यह डबल हो जाएंगी देखिया फुलने के बाद कितनी डबल डबल हो गई न यह सुनेरी कलर हो चुका है इसके पर आगे अब मैं इसे निकाल लेती हूं तो यहां पर मैंने साधा पानी ले लिए दो गिलास भर कर जितना भी पानी ले ले इसकी कोई मिगदार की जरूरी नहीं है जादा या कम बस इसके अंदर मैंने इन फुल्कियों को डाल के मैं साइट पर रख देती हूं और यहां पर मैं तयार कर लेती हूं इसका पैस्ट तो यहां पर जो है मैंने आदा पाओ के करीर इमली को भीगा दिया था कुछ देर पेले अब मैं इसे चान लेती हूं बस इसको आपको दो या तीन पानी से नहीं निकालना है बस एक ही बार आप इसको चनी में डालेंगे और इससे चान कर बीच को आपने साइट पे कर देना है यहां पर मैंने डाल दी है इसके अंदर दो गिलास पानी भर कर और इसके अंदर हम कर देंगे यह शामिल मसाले मसालों में हमारे पास है चाट मसाला है काला नमक है टाटरी है कटर मिर्च है और यहां पर है यह मेरे पास जो है ना यह कड़ी पत्ते पुदीना और दनिया ज सीवी काली मिर्चे और ले लिए नमग बस इन सारे मसालों के हमें इसके अंदर शामिल कर देगे यहांरें पर हमारी यह रेसिपी मुकमिल नहीं हुई है आग इसके अंदर में और मसाले डालूंगी जो आपको बताना है अब हम इस तमाम मसालों को पानी में मिक्स कर लेते हैं और मैंने ले लिया यहाँ पर भुनावा, खुटावा, जीरा, आदी चम्मच भर कर वो भी मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया है यहाँ पर जो हमने पानी में फुलकियां डाल के रखी थी तो यहाँ पर लच्छे दार प्याज इसके अंदर हम डाल देंगे प्याज आपको लच्छे दार डालनी है अगर आपको नहीं पसंदे तो आप प्याज को ना डाले और मैं यहाँ पर थोड़ा सा इस पर काड़ के डाल दूँगी धनिया यह भी अगर आपको नहीं पसंदे तो आपने ही डाले और मैं इसके अंदर शामिल करनी हूँ लाल चटनी जो लाल वाले छोटे साबुत मिर्चे होते हैं यह उसकी चटनी है इस चटनी की रेसिपी मैं अपने चैनल पर अप्लोड कर चुकी हैं तो आप लोग इसकी रेसिपी चट-पिटी खटी खटी इतनी मज़े की बनीए कि मैं आपको बता नहीं सकती तो आप लोगों को अगर मेरी यह फुल्कियों के रेसिपी अच्छी लगी हो तो अच्छा सा कमेंट कर दें लाइक कर दें दोस्तों के साथ शेयर कर दें आपका कमेंट और लाइक मुझे जाते जाते चैनल पे लए तो को सब्क्राइब कर दे गुंटी की बिटन को ओल पे जाकReGvard कर दे ताके मेरी आनेवाली तमाम रेसिपिस आपको बहाशानी देखने को मिल सके , हुकुमत ने कोई टेक्स नहीं रखा कोई बेलस नहीं रखा तो आप लोग सब्क्राइब करने में कंजूसी ना करें शुक्रिया